कोस कोस पर पानी बदले सवा कोस पे पानी। आपने यह स्टेटमेंट जरूर सुना होगा। भारत में विविधता में एकता को दिखाने के लिए इस स्टेटमेंट का प्रयोग किया जाता है। हम लोग दिखाना चाहते हैं कि भारत में कितनी विविधताएं पाई जाती है। तो क्या पता है विविधता में एकता का नारा किसने दिया था, किसने बोला था कि भारत में बहुत सारी विविधताएं पाई जाती है? तो ऐसे बहुत सारे कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस का आपको आंसर आज मिल जाएगा। आप हमारे साथ Jharkhand CGL 2022 पेपर थ्री के डिस्कशन में, जहां का टॉपिक आज का जनरल स्टडीज रहने वाला है। यहाँ से थर्टी क्वेश्चन आपको बनेगा पेपर में, तो थर्टी क्वेश्चन के लिए हम प्रिपरेशन करने वाले हैं। वीडियो का पार्ट टू है, पार्ट वन जाकर रिवाइज कर लीजिएगा। उसके बाद इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। टेलीग्राम पे क्यूज वगैरह के लिए और भी लॉट मोर के लिए आप ऑफिस ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाकी कोई भी क्वेरी आता है कमेंट बॉक्स ओपन है आपके लिए, वेट कर रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत का सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक राज्य कौन है, बताइए जरा। गुजरात, आंध्र प्रदेश, राजस्थान या jharkhand? jharkhand को देखकर सोचेगा कि चलो भाई मेरा jharkhand है, jharkhand नहीं है। ओके, jharkhand भी नहीं है, आंध्र प्रदेश भी नहीं है, राजस्थान भी नहीं है और गुजरात भी नहीं है। <laughs> हुआ क्या, 2016 क्वेश्चन था, jharkhand डाक विभाग में पूछा गया था, तो वहां से अब नहीं रहा, ठीक है, अब नहीं रहा मतलब अब नहीं रहा मतलब अब उसका टाइम पीरियड सबका एक समय आता है ना, पता है ना। तो अब ऐसे मध्य प्रदेश टॉप पे आ गया है, सेकेंड नंबर पे आंध्र प्रदेश आ चुका है, थर्ड पे राजस्थान और फोर्थ पे कर्नाटका है। ओके, यानी कि आंध्र प्रदेश को रिप्लेस कर चुका है अब मध्य प्रदेश, यानी कि अभी टॉप नंबर पे मध्य प्रदेश आता है। ओके, थोड़ा सा बात कर लेते हैं सीमेंट के बारे में। तो सीमेंट का जो मुख्य अवयव होता है यानी कि इंग्रेडिएंट, उसमें आपको कैल्शियम कार्बोनेट देखने को मिलेगा, यानी कि चूना पत्थर जिसको लाइमस्टोन आप बोलते हैं। उसके बाद आपको जिप्सम मिलेगा, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट जो है या आपका चूना पत्थर का सूत्र है। और क्ले मतलब मिट्टी का अंश वगैरह थोड़ा देखने देखने को मिलेगा, क्यों, ठीक है। तो ये सारा चीज़ जो है सबको चिपचिपा थोड़ा होना मांगता है ना, इसीलिए क्ले डाला जाता है। तो ये सारा चीज़ को मिलाकर सीमेंट का प्रोडक्शन किया जाता है। ओके, और जो कि सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, भूलना नहीं है, और jharkhand कहीं दूर दूर तक भी नज़र में नहीं है। ओके, सीमेंट में समझ होंगे। हमको लगता है यहाँ से कुछ कुछ चीज़ें आप लोगों को बता देना चाहिए जो इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एक होता है calcium sulphate C S O four half H two O, ठीक है। तो this is the formula of plaster of Paris, तो याद रखिएगा इसको। बाकी एक क्वेश्चन पूछते हैं ब्लीचिंग पाउडर का, तो C A O C L two पूछ सकते हैं आपसे, तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड हो गया। उसके बाद एक पूछ सकते हैं आपको जो है सी ए ओ एच का होल टू, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया। एक पूछ सकते हैं आपसे अगर तो ज़्यादा मूड खराब होने लगा तो N A two C O three ten H two O, तो ये आपका धावन सोडा का सूत्र है, यानी कि सोडा जो आप कपड़ा धोते हैं। और एक पूछ सकते हैं N A H C O three, यह है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट, इसको हम लोग बेकिंग सोडा बोलते हैं, इसका यूज होता है यूज। इसका यूज हम लोग देखिए अग्निशामक में भी कर सकते हैं, एंटीसाइड में भी यूज कर सकते हैं इसको। ओके, मतलब आग बुझाने में भी इसका यूज होता है। ओके, और इसको हम लोग एंटासिड मतलब जो उपचार होता है, रोग वगैरह हो जाता है कभी कभी, जैसे कि एंटासिड समझ रहे हैं ना, पेट वगैरह दर्द आता हो, हो जाता है, अपच वगैरह, तब हम लोग सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का यूज करते हैं। ओके, याद रखिएगा। अब इसे हम लोग आग बुझाने में यूज करते हैं क्योंकि इसको गर्म कीजिएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस पता है कि आपको ऑक्सीजन के फ्लो को रोक देता है। बाकी एक चीज़ और बताता हूँ यहाँ से, एक है एमजीओएच का हॉल टू, ठीक है, इसका नाम है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, यह देखिएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, यही है मुख्य रूप से एंटासिड के रूप में यही यूज होता है। एंटासिड मतलब जो आपका अपच हो जाता है एसिडिटी, तो उसमें यूज होता है, ठीक है, एमजीओएच का हॉल टू। चलिए सब चीज़ हो गया, आंसर समझ गए आप लोग, आंसर कौन है इसका, कोई नहीं, ओके, आंसर आपका है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत सरकार का मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? क्या है, मंत्रिपरिषद होता है किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो आपका आंसर लोकसभा होना चाहिए। जितना भी आप देख रहे हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वगैरह, तो सारा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। अगर लोकसभा में उन लोग का बहुमत हो जाता है तो उन लोग को अपने पद से क्या होता है, हाथ धोना पड़ सकता है। ऐसे पूछा भी जाता है जो लोकसभा का मेंबर होते हैं हमारे कौन, प्रेस, क्या बोलते हैं, prime minister of India, PM जो होते हैं लोकसभा के मेंबर होते हैं। तो कहा जाता है कि जो प्राइम मिनिस्टर है कितना बार तक जो है से प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं। तो देखिए ऐसा कोई लिमिट नहीं है, हमारे संविधान में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है, जब तक उनको लोकसभा में बहुमत मिलता रहेगा तब तक वो प्राइम मिनिस्टर बनते रहेंगे, ओके। बाकी लोकसभा, राज्यसभा और जो है से राष्ट्रपति तीनों मिलाकर हमारा संसद बनता है, ओके। और पता है आपको, ठीक है, ये संसद बनता है हमारा, ठीक है, कंप्लीट हमारा संसद ये तीन चीज़ से मिलकर बना है। बाकी प्रधानमंत्री उसमें नहीं आते हैं, ठीक है। लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है हमारा मंत्रिपरिषद। चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं यहाँ से, ओके, आ, देख लीजिएगा, भारतीय संविधान में राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत, इसको अंग्रेजी में डीपीएसपी बोलते हैं, directive principle of state policy. क्या बोलते हैं? Directive principle of state policy किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है आप लोग बताइएगा जरा, ठीक है, तो इसको बताइएगा। बाकी डिस्कस करता हूँ कि डीपीएसपी जैसे कहाँ से लिया है, तो हम लोग लिए हैं आयरलैंड के संविधान से। देखिए हुआ क्या था कि जब हम लोग अपना संविधान बना रहे थे, ओके, तो संविधान बना रहे थे तो बहुत सारा प्रोविजन अलग अलग कंट्री से लिए हैं, क्योंकि देखिए हम लोग को मतलब देखना था कि हम लोग को क्या हमारे लिए सही चीज़ है, तो उसको हम लोग बहुत जगह से अडॉप्ट किए हैं ना, तो अपने अनुसार उसको ढाल लिए थे, ऐसे ही उठा के ऐसी सीधे संविधान में नहीं डाल दिए हैं, उसको अपने अनुसार चेंज करके डाले हैं, एज इट इज नहीं डाले हैं। अगर पूछेगा कि क्या एज इट इज डालिए, नहीं, उसको अपने अनुसार चेंज कर लिए हैं भाई। उसके बाद जो है से क्या बोलते हैं उसको, मतलब क्या बोलते हैं, आ, उसको इम्प्लीमेंट किए हैं संविधान में। जैसे देखें ना, लड़का लोग सब जीन्स खरीदता है, उसके बाद अपने हिसाब से फड़वाता है जहाँ मनता है, ओके, तो वही वाला कॉन्सेप्ट है। आयरलैंड से हम लोग लिए हैं डीपीएसपी, किस संविधान में है, मतलब आर्टिकल में आपको बताना है। बाकी सारा देखिए स्लाइड ना इंपॉर्टेंट है, कल मैं आपसे शेयर भी किया था इसको, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है। इसको ना स्क्रीनशॉट ऐसे तो मैं शेयर कर दिया हूँ, इसको फिर से शेयर कर दूंगा, आप लोग उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन जरूर बन के आएगा, थोड़ा सा पाँच मिनट इस पर ना मैं इन्वेस्ट करता हूँ। देखिए इमरजेंसी यानी कि जिसको आप आपातकाल बोलते हैं, वह जर्मनी या वेबिनार का संविधान अगर बोलेगा, वाइनर बोलता है ना, वेबिनार आ रहा है, वाइनर का संविधान, तो वहाँ याद रखिएगा जर्मनी ही है, तो वहाँ से हम लोग इमरजेंसी बोलते हैं। और भारत में तीन, मतलब भारत में या यहाँ से तीन तरह का इमरजेंसी देखने को मिलता है, आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और आर्टिकल तीन सौ साठ, ओके। तीन सौ बावन में नेशनल इमरजेंसी है, और तीन सौ छप्पन में आपका स्टेट इमरजेंसी है जिसको प्रेसिडेंट रूल भी बोलते हैं, और आर्टिकल तीन सौ साठ में फाइनेंशियल इमरजेंसी है। पता है ना, jharkhand में तीन बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत, तो वही है। बाकी द तो provision of five year plan जो पंचवर्षीय योजना था वह रूस से लिया है, कहाँ से? रसिया से लिया है। पंचवर्षीय योजना की अगर शुरुआत करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल 1951 से लेकर 1956 तक चला था फर्स्ट पंचवर्षीय योजना का प्लान, और जबकि 2012 से 17 तक बारहवीं पंचवर्षीय योजना था, बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012 से 17 तक, लेकिन बीच में ही इसको खत्म कर दिया गया जब मोदी गवर्नमेंट यहाँ पे आया तब, कब? 2014 में बन के आए तो अपना सारा रुतबा दिखाए। 1 जनवरी 2015 से उसको कन्वर्ट करके नीति आयोग बना दिया गया, यानी कि national institute of transforming India, तो वहाँ से खत्म हो चुका है। आगे आता है डीपीएसपी का कॉन्सेप्ट, जो कि आपका आंसर था। DPSP, directive principle of state policy, election of president, ध्यान दीजिएगा इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट और मेंबर नॉमिनेटेड इन राज्यसभा, याद रखिएगा ये जो है हम लोग आयरलैंड से लेते हैं। जो मेंबर नॉमिनेट किया जाता है राज्यसभा में, आपको पता होगा कि 12 मेंबर को राष्ट्रपति नॉमिनेट कर सकते हैं, तो जो नॉमिनेशन का प्रोसेस होता है वो हम लोग आयरलैंड से लिए हैं। दूसरी बात आता है फंडामेंटल राइट के बारे में, judicial review, preamble, impeachment of the president, removal of जजेज of high court and supreme court, सारा यूएसए से लिए हैं। यहाँ जो है से अगर पूछता है कि क्या प्रियम्बल संविधान का पार्ट है, तो जी हाँ प्रियम्बल संविधान का पार्ट है, अब ये रहेगा, ठीक है। अभी आने वाले 10-20 हजार सालों तक इसको कोई छू नहीं सकता वहाँ से, ठीक है। हमारा संविधान है सबसे ऊपर है और उसका पार्ट है प्रियम्बल, ये कोई नहीं हटा सकता है, समझ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट प्रोसेस, यानी कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया है, या election of the member of Rajya Sabha. ध्यान दीजिएगा इलेक्शन होता है मेंबर का ना, आपको पता है ना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है तो किसका किसका इलेक्शन करवाती है, याद है कि भूल चुके हैं? <laughs> भूलिएगा नहीं। प्राइम मिनिस्टर करवाती है, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और जो विधायक लोगों का चुनाव वगैरह होता है तो वो सारा चुनाव होता है, सब कौन देखता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही देखती है। ओके, तो वहाँ से हम लोग जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया, वो हम लोग लिया है किसमें? वो हम लोग लिया है साउथ अफ्रीका से। संविधान संशोधन प्रक्रिया के बारे में जाइएगा तो आपको देखने को मिलता है आर्टिकल 360, आर्टिकल 360 देखने को मिलता है और पार्ट 20, तो इसको भूलिएगा मत, आर्टिकल 360 पार्ट 20 में संविधान आपको देखने को मिला संशोधन की प्रक्रिया है। उसके बाद हम लोग फेडरलिज्म कॉन्सेप्ट करते हैं। फेडरलिज्म संघवाद का ढांचा होता है और गवर्नर जो होता है स्टेट में, जो कि और प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, वो कनाडा के संविधान से लिए हैं। और कंकरेंट लिस्ट, समवर्ती सूची, ध्यान दीजिएगा समवर्ती सूची का हम लोग जो प्रोविजन है हम लोग ऑस्ट्रेलिया से लिए हैं। और ज्वाइंट सीटिंग का भी जो प्रोविजन है वो ऑस्ट्रेलिया से लिए हैं। ज्वाइंट सीटिंग क्या होता है, कोई मैटर पर अगर विवाद हो जाता है तो president of India joint sitting बुलाते हैं आर्टिकल 108 के तहत, तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हम लोग लिए हैं। उसके बाद प्रोसीजर स्टेब्लिश्ड बाय लॉ हम लोग लिए हैं जापान से। और प्रोसीजर स्टेब्लिश्ड बाय लॉ आखिर होता क्या है समझिए थोड़ा सा। कहने का मतलब है कि वर्तमान में कोई नियम लागू है, ओके, बट अगर वो नियम जो है किसी के लिए सही है या गलत है, वो चीज़ तब तक, मतलब वो नियम तब तक रहेगा, ठीक है, अगर गलत भी होगा तो भी लागू रहेगा, आप उसको नहीं बोलेगा कि गलत है हम नहीं मानेंगे, वो लागू रहेगा। हाँ, अगर गलत है तो उसको संविधान में संशोधन किया जाएगा, वो अलग बात है, बट अभी जो है वर्तमान में लागू रहेगा, चाहे वो गलत क्यों ना हो। यही है प्रोसीजर स्टेब्लिश्ड बाय लॉ। और उसके बाद होता है फंडामेंटल ड्यूटी या ऑब्वियसली, और द आइडिया ऑफ जस्टिस जो है यूएसएसआर के संविधान से लिए को रसिया है, यानी कि फाइव ईयर प्लान और जो फंडामेंटल ड्यूटी था और आइडिया ऑफ जस्टिस हम लोग रसिया के संविधान से लिए हैं। पहले इसको यूएसएसआर बोला जाता था, बट अब जो है रसिया है, क्योंकि 1991 में इसका विघटन हो गया था ना, 1991 में।
फंडामेंटल ड्यूटीज़ के लिए याद रखिएगा, फंडामेंटल ड्यूटी जो टोटल है आपका से अभी ग्यारह को है और टोटल फंडामेंटल राइट अभी छः है। फंडामेंटल ड्यूटी के लिए कमेटी याद रखिएगा, स्वर्ण सिंह कमेटी। क्या है? स्वर्ण सिंह कमेटी याद रखिएगा। फंडामेंटल ड्यूटी जो है से हम लोग, मैं बताता हूँ, आर्टिकल इक्यावन ए के तहत है फंडामेंटल ड्यूटी। कब संविधान संशोधन कर करके इसको डाला गया था यह देखिएगा। फंडामेंटल ड्यूटी जो है संविधान में कौन सा संशोधन किया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट संशोधन है, बताइएगा जरा, कब करके इसको डाला गया था? स्वर्ण सिंह कमेटी था। इतना सारा डिस्कस कर दिया, पाँच मिनट से ज़्यादा हो गया क्या, घड़ी देखते रहते हैं आप लोग। <laughs> चलिए ठीक है। भारत की अंतरकालीन संसद में कितने सदस्य थे बताइए। अंतरकालीन मतलब होता है ना कि जो इंटरिम था, इंटरिम जो गवर्नमेंट बना था, कहने का मतलब अगर सरकार ही बोलेगा तो समझ लीजिएगा, तो उसमें ना दो सौ छियानवे मेंबर थे। अब इंटरिम गवर्नमेंट क्या होता है समझिए, जब संविधान जब मतलब बन रहा था, ठीक है, तो उसके बाद सबसे पहले जो है ना से एक छोटा सा मतलब गवर्नमेंट बना था, ताकि देखना था कि हमको जो फाइनल गवर्नमेंट जो बनाया है, बना रहे हैं, उसका मतलब किस तरह से अगला जो आने वाला गवर्नमेंट है, फाइनल गवर्नमेंट किस तरह से बनना चाहिए, उसके पहले भी एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाया था, बनाया गया था, तो उसमें दो सौ छियानवे मेंबर थे, याद रखिएगा दो सौ छियानवे मेंबर थे। ओके, तो समझ चुके होंगे, यही दो सौ छियानवे है। अब एक क्वेश्चन यहाँ से कंफ्यूजन हो जाएगा, तीन सौ नवासी मेंबर जो थे संविधान सभा में थे, याद रखिएगा संविधान सभा में तीन सौ नवासी मेंबर थे, अंतःकालीन संसद यानी कि इंटरिम गवर्नमेंट या पार्लियामेंट में दो सौ छियानवे मेंबर थे। कंफ्यूजन दोनों में नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जो प्राइम मिनिस्टर थे अंतःकालीन संसद में, वह जो इंटरिम गवर्नमेंट बना था उसमें भी पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे, जो कि obviously first prime minister of India बाद में बने थे। भारत का दक्षिणतम बिंदु बताना आपको, तो इसका आंसर होगा इंदिरा पॉइंट होगा, बाकी सब नहीं है। तो इंदिरा पॉइंट जो है सबसे साउथ मोस्ट पॉइंट है आपका, देखिएगा यहाँ पे साउदर्न मोस्ट पॉइंट है, और ये आपका पड़ता है आपका ग्रेटर निकोबार आइलैंड में पड़ेगा। क्या पड़ेगा? ग्रेटर निकोबार आइलैंड में पड़ेगा। और अंडमान, लिटिल अंडमान और ग्रेट निकोबार को जो चैनल अलग करता हुआ टेन डिग्री चैनल, याद है ना आपको, सब तो रट जाते हैं सब टेन डिग्री चैनल वगैरह, <laughs> पैरेलल लाइन्स वगैरह सारा। ओके, तो इंदिरा पॉइंट आपका आंसर हो गया, टेन डिग्री चैनल अलग, अलग करता है। नेक्स्ट है भारत का कौन सा राज्य तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा घिरा है? तो इसका आंसर है त्रिपुरा। क्या है? त्रिपुरा जो है से तीन तरह से बांग्लादेश से घिरा है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ से देख लीजिए, यहाँ पे बांग्लादेश है, यहाँ पे त्रिपुरा है, इधर से देखिएगा तो सिर्फ मिजोरम, ठीक है, क्या है यहाँ से देखिएगा सिर्फ मिजोरम और इधर आसाम, दो स्टेट इसको टच कर रहा है, बाकी तीन तरफ से जो है से त्रिपुरा जो है से बांग्लादेश से घिरा है। इसका मतलब है कि इसका आंसर क्या है, इसका आंसर त्रिपुरा होना चाहिए। बाकी आप लोगों ने देख लिया, ठीक है, तो यही है। बांग्लादेश 1971 में जो है से एक नया जो है से देश निकल कर आया था। एक क्वेश्चन ऐसे इंपॉर्टेंट पूछते हैं कि बांग्लादेश जब नया देश बना तो इसको सबसे पहले आइडेंटिफाई कौन किया था कि एक नया देश है, तो भूटान आइडेंटिफाई किया था। हम लोग इसको हेल्प करने में मगन थे, क्या था इंडिया है से 1971 में इंडिया इसको हेल्प कर रहा था, पता है ना आपको, मुक्ति वाहिनी फोर्स का मतलब गठन किया गया था उस समय, तो वहाँ बांग्लादेश को हेल्प कर रहा था। लेकिन जब आज़ाद हुआ तो सबसे पहले भूटान बोला था, ठीक है, कि भाई आप लोग एक से क्या है, एक जो है आपको एक नया राष्ट्र बन चुके हैं, ठीक है, इंडिया सेकंड था। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा जाता है ऐसे।
तो याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करता हूँ। बाकी jharkhand का मैप देख लीजिएगा, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट वगैरह को दक्षिण से उत्तर या फिर पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूरब लगाने के लिए दिया जा सकता है। ऐसा क्वेश्चन आता है और आता रहेगा। अफीम पौधों के किस भाग से प्राप्त होता है? अफीम को अंग्रेजी में ओपियम बोलते हैं, तो बताइए किस भाग से होता है? पत्ता, तना, छाल या फल आवरण। तो इसको फल आवरण यानी कि जो फ्रूट्स होता है उसका जो आउटर कवरिंग होता है उससे हम लोग अफीम प्राप्त करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। फल आवरण मतलब समझ रहे ना, फ्रूट का जो बाहर कवरिंग होता है, छाल वगैरह इसको बोल सकते हैं, उससे प्राप्त होता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आता है। क्यूनिन, क्यूनिन दवाई आपको पता है ना, क्यूनिन मलेरिया के उपचार में यूज होता है क्यूनिन। और ये जो होता है सिनकोना ट्री से प्राप्त होता है। और सिनकोना एक बार्क होता है ना, छाल होता है, उसी से, उसके सिनकोना ट्री के छाल से प्राप्त होता है क्यूनिन दवाई, जो कि मलेरिया के उपचार में ऑब्वियसली यूज किया जाता है। ओके, आप लोगों को पता होगा। तो देखिए फल आवरण से अफीम प्राप्त होता है। ओके, मॉर्फिन। नेक्स्ट, जीवाणु कोशिका में सूत्र कणिका क्या होता है, की संख्या क्या होता है? मैं ना इंग्लिश मीडियम से पढ़ के आया था, तो मैं सूत्र कणिका को सर्च करने आया ना तो पता चला कि माइटोकॉन्ड्रिया होता है। गजब। <laughs> तो तब अच्छा समझ में आया। जीवाणु कोशिका का मतलब होता है बैक्टीरियल सेल। क्या होता है? Bacterial cell. तो बैक्टीरियल सेल में जो सूत्र कणिका की संख्या होता है एक होता है। ये क्या होता है? एक। एक स्टूडेंट बोल रहे थे, मतलब उनका प्रॉब्लम था कि इस सब इसको टिक करके मत रखिए। तो पहले का क्वेश्चन है भैया जी, और जैसे पहले क्वेश्चन है इसीलिए टिक है। अगले बार से क्वेश्चन जो आ रहा है न्यू न्यू बुक्स में, तो उसमें आपको क्वेश्चन ऐसा देखने को नहीं मिलता है। मैं पहले जब पढ़ा करता था ना, तो इसको जो है से टिक करके रखा रखा करता था, ठीक है, कि आंसर ताकि बाद में क्विक रिवीजन में बार बार आंसर ना देखना पड़े। ओके, इसलिए ऐसा था। तो मैं अब जीके चेंज थोड़ी होता है भाई, जिसको समझ में आ रहा है समझिए, जीके चेंज नहीं होता है, तो आपको वही सारी चीज़ पढ़ने पड़ेगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहीं से डिस्कस करता हूँ, तो यहाँ से निकल के आता है तो कुछ भी आंसर वहीं पर रहता है। ओके, तो ऐसा कोई बात नहीं है कि हमको आंसर पता नहीं था, सब लिख के रखते हैं। एक स्टूडेंट बोल रहे थे कि आपको आंसर पता नहीं होता है, लिख लिख के रखते हैं। <laughs> चलिए ठीक है, <laughs> जैसी आपकी सोच है, आपकी सोच को सात तोपों की सलामी है। एक होता है जीवाणु कोशिका में सूत्रकणिका की संख्या यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या। माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग बोलते हैं power house of the cell. क्या बोलते हैं? Power house of the cell. याद रखिएगा, पावर हाउस ऑफ द सेल बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। और बाकी राइबोसोम याद है ना आपको? राइबोसोम यहाँ पे क्यों बोल रहा हूँ, एक होता है लाइसोसोम्स। क्या होता है? लाइसोसोम। राइबोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण होता है, और एक होता है लाइसोसोम। लाइसोसोम सोम को हम लोग आत्मघाती थैली बोलते हैं ना, कोशिका को खुद ही खा जाता है टाइम पड़ने पर, जब इसको नहीं मिलता है कुछ तो अपने ही कोशिका को खा जाता है, ठीक है, पचा लेता है, इसीलिए इसको हम लोग आत्मघाती थैली बोलते हैं लाइसोसोम को। और लाइसोसोम में प्रोटीन का संश्लेषण यानी कि सिंथेसिस होता है। तो कुछ कुछ याद रखिएगा, जीवाणु सेल यानी कि बैक्टीरियल सेल में सूत्रकणिका यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया ओनली वन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अच्छा एक क्वेश्चन बता सकते हैं, सबसे बड़ा सेल क्या होता है? सबसे बड़ा सेल और सबसे छोटा सेल क्या होता है, बताइए जरा। चलिए नेक्स्ट है, दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? देश है बताइएगा, राज्य नहीं है। राज्य भी आप लोग से पूछूंगा ना, बहुत आप लोग आप लोग ना एक आंसर नहीं दे रहे हैं कमेंट बॉक्स में ना, अच्छी बात है ये भी ना, मतलब आप लोग को भी तो कुछ अवार्ड मिलना चाहिए। दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? भारत, चीन, ब्राजील या अमेरिका? तो देखिए दूध का सबसे बड़ा जो उत्पादक या राज्य देश है वह है ब्राजील, भारत। क्या है? भारत। समझिएगा इसको। भारत में अगर हम लोग बात करें तो टॉप पे आता है इंडिया, जो कि वर्ल्ड का जो मिल्क प्रोडक्शन है उसमें 22% इसका कंट्रीब्यूशन है। सेकंड पे आता है यूएसए, थर्ड पे चाइना, फोर्थ पे पाकिस्तान और फिफ्थ पे ब्राजील। हम लोग साथ रहते थे, पाकिस्तान में थोड़ा सा आगे निकल गया, ठीक है, ओके। तो चलिए यही सारा इंडिया का आप लोग ने देख लिया। इंडिया में अब जब इंडिया सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है तो इसमें तो कोई स्टेट होंगे ना सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट प्रोड्यूस करने वाले मिल्क, बताइए जरा कौन कौन से लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं। चलिए कम से कम फर्स्ट फोर बताइएगा आंसर। आंसर आपका ब्राजील हो गया। अब पशुओं की संख्या ही भारत में भारत में ही सबसे ज़्यादा है, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पशु मवेशी कैटल जिसको बोलते हैं सबसे ज़्यादा भारत में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना कब हुआ था? इसको शॉर्ट में बीएसई बोलते हैं, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो इसकी स्थापना हुआ था 1875 में। एशिया का सबसे पुराना स्टॉक मार्केट है। क्या है? एशिया का सबसे पुराना स्टॉक मार्केट। शेयर बाजार आपको समझते हैं ना, खरीद बिक्री वाला कॉन्सेप्ट होता है। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बोलते हैं बुल एंड बियर। क्या होता है? बुल एंड बियर सब जो है वो भी आपको शेयर मार्केट से ही रिलेटेड है, याद रखिएगा। 1915 में देखिए कुछ बताता हूँ, दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी जी वापस लौट के आए थे, ओके, और इन्हीं के उपलक्ष्य में हम लोग 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। और अठारह सौ पचासी में ऑब्वियसली कांग्रेस का गठन हुआ था और उन्नीस सौ बहत्तर में जो है एक इंपॉर्टेंट काम हुआ था। कब? वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे हम लोग इस, इसी दिन से मनाते आ रहे हैं, जो कि पाँच जून को मनाते हैं। आंसर आपका अठारह सौ पचहत्तर हो गया। कुछ कुछ बीच में चीज़ें आते रहती है तो उसको डिस्कस कर लेना अच्छा रहेगा, सेहत के लिए आपका अच्छा रहेगा, एग्जाम में बैठिएगा तब। प्रथम ओलंपिक खेल कब हुआ था, यानी कि मॉडर्न ओलंपिक की बात कर रहा है, अगर नहीं कुछ बोला है तो। तो प्रथम ओलंपिक अठारह सौ छियानवे को हुआ था, सबको पता होगा। अब क्या पता नहीं होगा तो ए वाला स्लाइड पता नहीं होगा। देखिए यहाँ से तो इसको क्या इस जितना सारा चीज़ है क्या बताइएगा आप लोग, अगर कोई कोई जो टैलेंटेड इंटेलेक्चुअल पर्सन है बताइएगा क्या सब चीज़ इसमें से आपको पता था, सारा चीज़ जो मैं डिस्कस करूंगा बताइएगा जरा। देखिए जो एंशिएंट ओलंपिक हुआ था सबसे बहुत तेज लड़के रहते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, बहुत ही ब्रिलियंट टाइप के स्टूडेंट भी रहते हैं <laughs> तो उन लोग को सब पता रहता है। एंशिएंट ओलंपिक जो होता है, मैं तो ब्रिलियंट नहीं हूँ, <laughs> एंशिएंट ओलंपिक जो है से ओलंपिया में हुआ था, सत्रह सौ छिहत्तर बीसी में हुआ था ना फर्स्ट टाइम। मॉडर्न ओलंपिक जो हुआ था, जो आजकल चल रहा है, वो हुआ था देखिए कहीं से पानाथेनिक स्टेडियम है। क्या है? पानाथेनिक स्टेडियम है, अठारह सौ छियानवे हुआ था, एथेंस में हुआ था, ग्रीस का कैपिटल। कहाँ थे? ग्रीस का कैपिटल, वही जहाँ से सुकरात निकल कर आए थे और आपका देखे थे ना आर्किमिडीज वहीं से थे सुकरात, ठीक है, तो वहीं से ग्रीक के थे, तो समझ लीजिएगा। तो अठारह सौ छियानवे से चलता आ रहा है। बाकी अगर हम लोग बात करें फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक के बारे में, तो फादर ऑफ जो मॉडर्न ओलंपिक कहा जाता है वो पियरे डी कुबर्टिन को कहा जाता है। बाकी नेक्स्ट में देखिएगा आईओसी का फॉर्म हुआ था उन्नीस सौ चार में, यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी भी है ना ओलंपिक के लिए। सारा गेम हो रहा है तो उसको कौन देख रेख करेगा भाई, कोई कमेटी होना चाहिए ना उसको देख रेख करने के लिए। तो उन्नीस सौ चार में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का फॉर्मेशन हुआ था और वह हुआ था, उसके हेडक्वार्टर है लुजाने स्विट्जरलैंड में, याद रखिएगा लुजाने स्विट्जरलैंड में है। अभी इसके प्रेसिडेंट थॉमस बाक है ना, कौन आपका इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के। Winter Olympic first of all start हुआ था उन्नीस सौ चौबीस से, याद रखिएगा उन्नीस सौ चौबीस में फ्रांस में हुआ था, जगह था चौमोनिक्स, ठीक है, चौमोनिक्स जो है से आपका स्टार्ट हुआ था winter Olympic first of all 1924 में। उसके बाद तीन बार ओलंपिक कैंसिल हो चुका है। आपको पता होगा कि 1914 से लेकर 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वार चला था, तो 1916 का ओलंपिक, 1940 का ओलंपिक वर्ल्ड वार सेकंड के चलते डिस्टर्ब हुआ था चौवालीस में। पता होगा कि सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था 1939 से लेकर 1944 तक, तो उसके चलते सेकेंड दूसरा बार और तीसरा बार जो है सो ओलंपिक डिस्टर्ब हुआ था, ठीक है, मतलब कैंसिल कर दिया गया उसको। उसके बाद अगर इंडिया में बात करें, फर्स्ट इंडिविजुअल गोल्ड जो है से लाए थे अभिनव बिंद्रा। ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट गोल्ड बात कर रहे हैं इंडिया के लिए इंडिविजुअल मैटर में, यहाँ पे वर्ड इंडिविजुअल होना चाहिए था, ठीक है। अभिनव बिंद्रा थे 2008 में, बीजिंग ओलंपिक था वह समय। और ऐसे तो बात कीजिएगा तो भारत हॉकी में 1932 में ही जैसे गोल्ड जीत गया था, ठीक है, आपको पता है ना, बहुत सारा गोल्ड हम लोग जीते थे। तो यही सारा चीज़ था ध्यानचंद के टाइम में, आप लोग को याद होगा, तो देख लीजिएगा यहाँ से। बाकी अभी जो वर्तमान में ओलंपिक हुआ था 2020 का ओलंपिक टोक्यो में हुआ था, 2024 में आपका जो है आ, आपका होने वाला है पेरिस में, और 2028 का हो, होगा लॉस एंजलिस में, ठीक है, लॉस एंजलिस अमेरिका में है और पेरिस आपका फ्रांस में है, ओके, जो कि ऑब्वियसली यूनेस्को का हेडक्वार्टर वहीं पे है। बाकी ये जो छल्ला है, छल्ला है, इसमें कुछ कुछ ना ऐसे ही नहीं, ओलंपिक का साइन यही है, इसमें पांच कंटिनेंट को इन लोग डिनोट करता है। ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका दिख रहा है यहाँ पे जो ब्लू टाइप का है वो यूरोप को दिखाता है, किसको, यूरोप को। ये जो आपका येलो है वो आपका दिखाता है एशिया को, क्या दिखाता है, एशिया को। ये जो ब्लैक है वो अफ्रीका कंटिनेंट को डिनोट करता है, ठीक है। और ये जो आपका ग्रीन दिख रहा है वो ऑस्ट्रेलिया और ओशियाना वाले रीजन को डिनोट करता है ग्रीन, और जो रेड है वो अमेरिका को डिनोट करता है। टोटल सात कंटिनेंट हो गया ना, पांच ही हुआ ना, क्या हुआ, पांच ही हुआ। अंटार्कटिका तो होता नहीं है, पता है आपको, बर्फ जमा है, पांच कंटिनेंट है, तो सातों कंटिनेंट इसमें आ गया। आपका ये कैसे आ गया? अमेरिका के लिए नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका दोनों मिलाकर एक ही दिया गया है, ठीक, अलग से नहीं है वो, ठीक है। तो हो गया पाँच हो गया, अब एक छः हो गया, यहाँ से हो गया ना पाँच, एक एक मिल गया, छः हो गया। और अंटार्कटिका में तो कुछ रहता ही नहीं है, तो वहाँ से उसका क्या होगा, ठीक है, समझ चुके होंगे। तो ये सारा था, था तो क्वेश्चन हल्का, लेकिन आपको ये स्लाइड पड़ जाएगा भारी, तो इसको देख लीजिएगा थोड़ा ध्यान से। ओलंपिक में रिंग भी कभी कभी पूछ देते हैं, तो ध्यान से रख लीजिएगा। एक बार फिर से डिस्कस कर देता हूँ, लोग बोलते हैं कि बहुत फास्ट डिस्कस करते हैं, इतना स्लो चलिएगा तो क्या होगा। ये होता है आपका, देखिए यहाँ पे जो आपका कलर है ब्लू, ये आपका यूरोप के लिए, किसके लिए, यूरोप के लिए। ये जो दिख रहा है पीला कलर, पीला एशिया वालों के लिए है, तो समझ गए आप, एशिया वाले पीला कपड़ा पहनते हैं। ब्लैक अफ्रीका याद है ना, ब्लैक फॉरेस्ट अफ्रीका में है, तो जर्मनी में, तो वहाँ से आपका हो गया कहाँ पे, तो आपका हो गया यहाँ पे ब्लैक हो गया अफ्रीका के लिए, यहाँ से ग्रीन हो गया ऑस्ट्रेलिया ओशियाना वाले रीजन के लिए, और रेड हो गया आपका अमेरिका के लिए, साउथ अमेरिका नॉर्थ अमेरिका दोनों कंट्रीब्यूशन है। फिर से बता दिया, अब कंफ्यूजन नहीं होगा, फिर कंफ्यूजन है तो फिर बोलिएगा। और पीडीएफ जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम पे ना, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ वहाँ पे डाल रहा हूँ। खो खो खेल में जो होता है उसमें खिलाड़ी में हर एक टीम में कितना प्लेयर होता है बताइए जरा, सेवन एट नाइन या टेन। देखिए भी ठीक है, आंसर नाइन हो गया, आपको पता चल गया होगा।
अब यहाँ से ये स्लाइड देखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देख लीजिएगा इसको, मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा अलग से भी, तो उसको डाउनलोड करके रख लीजिएगा। एक ना आप लोग मैं बहुत सारा इंटरेस्टिंग चीज़ आपको प्रोवाइड अप कराने जा रहा हूँ, तो आप लोग एक अलग से एक फाइल बना लीजिएगा जिसमें इंटरेस्टिंग चीज़ डाल दीजिएगा, ठीक है। तो देख लीजिएगा, खो खो में टोटल नाइन प्लेयर होता है, रग्बी में टोटल फिफ्टीन प्लेयर होता है, फुटबॉल हॉकी क्रिकेट में टोटल इलेवन प्लेयर होते हैं। टोटल नहीं बोल रहा, देखिए फिर से गड़बड़ा रहा है, एक टीम में होता है इतना सारा, एक टीम का है ना, दो टीम में लिखा तो ज़्यादा हो जाएगा। वॉलीबॉल में सिक्स प्लेयर होते हैं, बास्केटबॉल में फाइव प्लेयर होते हैं, कबड्डी होता है आपका, कबड्डी या नेटबॉल उसमें होता है सेवन प्लेयर, ओके याद रखिएगा। टेबल टेनिस, टेनिस या बैडमिंटन सब में एक या दो प्लेयर होते हैं। कब दो तरह का खेला जाता है ना, टेनिस देखिएगा तो दो तरह से होता है, एक मिक्स होता है, एक होता है सिंगल होता है। तो मिक्स वाला में दो दो प्लेयर इधर से भी और दो दो प्लेयर इधर से भी खेलते हैं, तो टोटल चार ऐसे हो जाता है, एक टीम एक तरफ से दो होता है। तो एक तरफ का बात कर रहा हूँ, तो दोनों तरफ का नहीं। पोलो में टोटल चार प्लेयर थे। पोलो खेलते समय किस मुगल बादशाह की मृत्यु होती है आपके लिए क्वेश्चन है, बताइए जरा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। वाटर पोलो जस्ट सेवन होता है, वाटर पोलो जो है पोलो से ज़्यादा मेंबर होते हैं, इसमें सेवन मेंबर होते हैं एक टीम में। चेस हो गया, बॉक्सिंग हो गया, बिलियर्ड्स हो गया, इसमें सब में एक पक्ष में एक एक टीम होता है। क्या होता है, एक पक्ष में एक एक टीम होता है, एक पक्ष की बात कर रहा हूँ। ऐसे चेस दो प्लेयर मिलकर खेलते हैं, आपको पता है ना, चेस का आविष्कार भारत में हुआ था, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक लैक्रोस गेम होता है जिसका नाम बहुत कम लोगों ने सुना होगा, जिसमें दस प्लेयर होते हैं। क्या होते हैं, दस प्लेयर। तो यहाँ से क्वेश्चन एवरग्रीन बनता है और हम हमको लगता है कि सारा जो है से एक एक गेम छोड़कर सारा मैं ले चुका हूँ। वह गेम कौन है आपको आगे जानने को पता चल जाएगा जल्दी ही, तो इसको स्लाइड को ना देख लीजिएगा अच्छा से, ओके। और सारा चीज़ तो हो चुका है, ठीक है। चलिए समझ गए, आपका आंसर था खो खो, तो खो खो में नाइन प्लेयर होते हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत 28 अगस्त कब हुआ था? तो यह हुआ था 2013, 12, 14 या 15 में। तो हुआ था आंसर 2014 में था, ऑब्वियसली इसका 2014 में था। इसका पर्पस था फाइनेंशियल इंक्लूजन, यानी कि सब लोगों को बैंक खाता दिलाना, क्योंकि कोई भी सरकार का योजना वगैरह होता है तो उसको डायरेक्ट जो है से हम लोग बैंक में ट्रांसफर कर सके कर सकें। इसके लिए एक डीबीटी भी है, पता है ना, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर योजना भी चल, चला था। तो ऐसे हम लोग कर सकते हैं कि बिचौलिया लोग जो खा जाते हैं पैसा बीच में, वो ना खा सकें। तो 2014 में मोदी गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया था। चलिए ये हो गया 28 अगस्त से। आगे आता है ग्लूकोज किस प्रकार का है, बताइए कि एक तरह का शर्करा है ग्लूकोज, तो किस तरह का शक्कर है बताइए जरा इसको। तो इसको देखिए ज़्यादा दिमाग मत लगाइएगा, इसको याद रखिएगा एक तरह से डेक्सट्रोज शर्करा है ना, ज़्यादा अंदर में नहीं जाएंगे हम लोग, डेक्सट्रोज शर्करा है, याद रखिएगा इसको, ग्लूकोज एक डेक्सट्रोज शर्करा है। यहाँ से ग्लूकोज और सुक्रोज दोनों का फॉर्मूला बताता हूँ, कभी कभी पूछ देते हैं। C six H twelve O six ये आपका ग्लूकोज का है, और एक सुक्रोज होता है जिसको चीनी बोलते हैं, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये फार्मूला है आपका सुक्रोज का यानी चीनी का। बताऊं अभी मतलब मतलब एक देख रहा था computer का क्वेश्चन, अभी जो अभी आपको एक computer question देखने को मिलेगा एक सेट, ओके, जो कि ऑफिशियल पेपर होगा JSSC CGL का।
बाय माय गॉड, इतना गजब गजब, इतना अच्छा अच्छा क्वेश्चन है ना, आप लोग देखिएगा उसको कितना अच्छा क्वेश्चन है, मतलब उसी को बनाने में ना बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है। ओके, उसको मैंने अभी रोक के रखा हूँ, उस बीच बीच में सारा वीडियो ला रहा हूँ, उसको मैं रोक के रखा हूँ क्योंकि इतना उसमें मतलब बहुत गजब गजब क्वेश्चन उसमें है। आप लोग मतलब क्या बताऊँ, मतलब इसका लेवल मतलब इतना ज़्यादा एडवांस है, जो नॉर्मल अगर ऐसे पढ़ के जाइएगा ना, ऐसे ही सिर्फ वन लाइन ये सब नहीं होने वाला भाई। क्वेश्चन बहुत ही अच्छे अच्छे लेवल का आता आ, आया था JSSC CGL में, माय गॉड, देख के तो मज़ा आ गया। तो आंसर क्या होगा, डेक्सट्रोज शर्करा है, ग्लूकोज एक तरह का, याद रखिएगा। फार्मूला आपने देख लिया, ग्लूकोज का ऊपर वाला है और नीचे सुक्रोज का है, सुक्रोज मतलब चीनी एक तरह से होता है। करो या मरो नारा किसने दिया था? तो करो या मरो नारा सबको जानते होंगे, महात्मा गांधी दिए थे, डू और डाई। ये नारा कब दिया गया था? तो क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान दिया गया था। क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन, इसको अगस्त मूवमेंट भी बोलते हैं। ओके, चलिए आपका हो गया, इसका प्रस्ताव मुंबई में पास किया गया था ना क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए। ओके, और याद रखिएगा इनके द्वारा एक बुक है माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है महात्मा गांधी के द्वारा। ओके, चलिए, और बाकी सुभाष चंद्र बोस के बारे में जानते होंगे। ओके, महात्मा गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, कब बने थे बताइए जरा। सुभाष चंद्र बोस के बारे में याद रखिएगा, इनका एक बुक है India wins freedom, India wins freedom book इनके बारे में याद रखिएगा। या त्रिपुरी में फर्स्ट 1938 था ना, अड़तीस होगा ना, 1938 में त्रिपुरी में अधिवेशन हुआ था, तो उसका ये क्या थे, कांग्रेस का अध्यक्ष एक बार बने थे सुभाष चंद्र बोस। अभी बोले थे दिल्ली चलो, क्या बोले थे, दिल्ली चलो। कहाँ से दिल्ली चलने की बात कर रहे थे भाई सुभाष चंद्र बोस, बताइए जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है साइमन कमीशन भारत कब आया? तो साइमन कमीशन भारत कब आया बताइए जरा। तो साइमन कमीशन देखिए जो भारत आया था, ठीक है, वो 1928 में आया था। कब आया था? 1928 में। तो यहाँ से देखिए भारत कमीशन आया कब था, जब आपको पता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 बना था। तो यहाँ से देखिए इसका मेन प्रोविजन यही था कि यहाँ के लोगों को जो है से संवैधानिक अधिकार जो देना है, तो कौन कौन सा संवैधानिक अधिकार देना है और किस तरह से देना है, उसका क्या स्वरूप होना चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए साइमन कमीशन आया था। लेकिन इसका बहुत पुरजोर विरोध हुआ था, साइमन कमीशन वापस जाओ पूरा नारा वगैरह लगा गया था, साइमन कमीशन गो बैक, ठीक है, तो लोग इसका बहुत विरोध किए थे। Okay, Simon commission go back नारा भी था, तो साइमन कमीशन के दौरान 1928 में दिया गया था। तो ऐसे पूछेंगे तो भी समझ जाइएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जालियांवाला बाग कहाँ स्थित है, बताइए। किसको किसको यह पता नहीं है, भगवान माफ नहीं करेंगे आपको, ठीक है, अगर ये क्वेश्चन पता नहीं होगा तो भगवान माफ नहीं करने वाले हैं। जालियांवाला बाग जो है अमृतसर में है, ओके, पंजाब में, ओके, और यहाँ पे बैसाखी के दिन लोग इकट्ठा हुए थे, क्यों हुए थे? देखिए दो लीडर थे, एक का नाम था डॉक्टर सत्यपाल ना और सैफुद्दीन किचलू, दो पर्सनालिटी थे, उनको अरेस्ट को मतलब विरोध करने के लिए लोग इकट्ठा हुए थे। एक शांतिपूर्ण इन लोग आंदोलन कर रहे थे, बट वहाँ पे जनरल डायर जो थे वो फिर भी ऐसे गोली चलवा दिया था, ठीक है। तो देख लीजिएगा बैसाखी के दिन बहुत बुरी घटना है हमारे हिस्ट्री में। तो अमृतसर में बहुत सारे लोग वहाँ पे मतलब एक तरह से बोल सकते हैं कि वहाँ पे उनका डेथ हो गया था, ठीक है। तो जलियांवाला बाग अमृतसर में। एवरग्रीन क्वेश्चन यार, ये सब आते ही रहते हैं क्वेश्चन। अब आता है नौटंकी, किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है बताइए, ठीक है, बताइए लोक नृत्य कहाँ का है, इसको फोक डांस बोलते हैं हम लोग ना, क्या बोलते हैं लोक नृत्य को, फोक डांस। उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, राजस्थान। इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। देखिए क्वेश्चन इजी है, लेकिन मैं इजी क्वेश्चन के अंदर भी एक टफ क्वेश्चन डाल के मैं देखिए आप लोग को थोड़ा सा जो अब यहाँ पे आए हैं देखने, वो भी सोचिएगा कि इजी क्वेश्चन है। ओके, इजी क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है और इसको मैं कुछ कुछ क्वेश्चन डाल के इसको टफ करने की कोशिश करता हूँ। ओके, अब देखिए अगला स्लाइड आपके लिए टफ होगा, यहाँ से देख लीजिएगा, यहाँ से क्लासिकल डांस और फोक डांस का मिश्रण यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं, उसके बाद मैं बता दूंगा क्लासिकल डांस और फोक डांस के बारे में थोड़ा सा। यहाँ पे देखिए राजस्थान में परफॉर्म किया जाता है घूमर, या देखिएगा घूमर राजस्थान में। jharkhand में आपका इंपॉर्टेंट है छऊ, या देखिएगा छऊ। आसाम में सात्रिया और बिहू दो चीज चलता है ना। केरला में दो चीज चलता है, मोहिनीअट्टम और कथकली। और ध्यान दीजिएगा तमिलनाडु में भरतनाट्यम चलता है। आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी और उत्तर प्रदेश में कथक चलता है। ध्यान दीजिएगा उत्तर प्रदेश अगर ऑप्शन नहीं रहे, सिर्फ अगर उत्तरी भारत यानी नॉर्थ इंडिया बोले तो भी आपका आंसर कथक होना चाहिए, कथक मार सकते हैं, मार सकते हैं आप, समझ गए, क्योंकि पता है कि पॉपुलेशन के हिसाब से कितना मतलब कंट्रीब्यूशन ये उत्तर प्रदेश का है, ठीक है, आधा से ज़्यादा तो यही है। <laughs> ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या के बराबर है उत्तर प्रदेश, बताइए। एक को जो है से हमारा जो क्या बोलते हैं, आ, आ, क्या बोलते हैं जो स्टेट है किसी कंट्री के बराबर, कंटिनेंट के बराबर, ऑस्ट्रेलिया तो खुद एक कंटिनेंट है। नेक्स्ट यहाँ से देखिएगा थोड़ा सा, आ, मैं बात करता हूँ थोड़ा सा सेपरेट करके बताता हूँ यहाँ से क्लासिकल डांसेस कौन कौन से हैं। भारत में क्लासिकल डांस है टोटल, ठीक है, आठ क्लासिकल डांसेस आपको मालूम होगा, आठ क्लासिकल डांस है। ओके, चलिए देखिए कथक उसमें है, कुचिपुड़ी है, भरतनाट्यम है, मोहिनीअट्टम और कथकली दोनों केरला से है और है, सात्रिया है, टोटल छः हो गया ना, one two three four five six, और एक कौन बच गया, दो बच गया ना, हाँ एक दो तीन चार पाँच छः हो गया, छः हो गया। दो बचता है ओडिसी और एक बचता है मणिपुरी। ओडिसी पता होगा नाम सही है, ओडिशा में होगा, मणिपुरी मणिपुर में है। तो ये टोटल आठ क्लासिकल डांस आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। और क्लासिकल डांस वगैरह जितना सारा ये सब मैटर होता है उसको प्रिजर्व करने का, ओके, और उसको परफॉर्म करने का जितना सारा सिस्टम होता है, ओके, किस तरह से क्या होना चाहिए वो सारा देखता है संगीत नाटक अकेडमी, जिसकी स्थापना नाइनटीन फिफ्टी थ्री में किया गया था और यह मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर यानी कि संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। समझ गए, सारा चीज डिस्कस कर दिया, समझ चुके होंगे। एक बार दिक्कत होगा तो थोड़ा सा एक मिनट पीछे कर लीजिएगा, आ जाएगा। आंसर आपका उत्तर प्रदेश हो गया। जल्लीकट्टू पता है ना, जल्लीकट्टू तमिलनाडु में परफॉर्म किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ना जल्लीकट्टू। फोक डांस नहीं है, एक, एक तरह से कह सकते हैं लोग फेस्टिवल मनाता है जल्लीकट्टू। करबला कहाँ का है बताइए जरा, करबला, करबला कहाँ परफॉर्म किया जाता है, एक तरह का भी गेम ही है। जल्लीकट्टू पर तो बहुत सा केस चला था सुप्रीम कोर्ट में, याद है आपको। निम्नलिखित में से किस विकल्प को दंड आरेख द्वारा सबसे अच्छे तरीके से दर्शाया जा सकता है या नापा जा सकता है बताइए। दंड आरेख समझिए एक तरह का ऐसा होता है दंड आरेख, तो इसको जो है किससे किसको नाप सकते हैं ऐसे, तो देखिए एक तरह का ऐसे कॉलम होता है ना, मिलीमीटर में होता है कॉलम वगैरह, ठीक है।
तो यहाँ पे जब ऐसा कॉलम रहता है, कैलिब्रेटेड रहता है स्केल, तो इसको जब पानी गिरता है ना इसमें, तो इसमें देखिए जितना लेवल आता है ना तो हम लोग उतना बोलते हैं कि इतना मिलीमीटर वर्षा हो गया है। तो इसको जो है ना से वर्षा से नाप सकते हैं हम लोग, दंडारेख यानी कि जो बार ग्राफ है उसको नापने के लिए हम लोग वर्षा मतलब वर्षा को नाप सकते हैं बार ग्राफ का यूज करके, समझ गए। बाकी सारा वायु दाब, तापमान और आर्द्रता किससे नापा जाता है ये भी बताता हूँ थोड़ा सा। तो आंसर आपका वर्षा हो गया। वायु दाब नापा जाता है बैरोमीटर से, वायु दाब मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर, बैरोमीटर होता है। तापमान टेम्परेचर नापने के लिए हम लोग थर्मोमीटर यूज करते हैं, और बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होगा तो उसके लिए हम लोग पायरोमीटर यूज करते हैं। ध्यान दीजिएगा, पायरो वर्ड मतलब होता है बहुत हाई टेम्परेचर। आर्द्रता का इंग्लिश होता है humidity, the amount of water vapour present in unit जो volume of atmosphere is called humidity, तो वहाँ से आर्द्रता आता है, और आर्द्रता को नापने के लिए हम लोग हाइग्रोमीटर का यूज करते हैं। ध्यान दीजिएगा, बोल रहा हूँ हाइग्रोमीटर, नोट हाइड्रोमीटर, ओके। चलिए, और दूध की शुद्धता नापने के लिए क्या यूज करते हैं, लैक्टोमीटर, पता है ना। चलिए, जो कि आर्किमिडीज के प्रिंसिपल पे बेस्ड है। आंसर आपका सी हो गया। तो देखिए यही सारा इंपॉर्टेंट चीज जो आ रहा है मैं यहाँ पे बताते चल रहा हूँ। गणितज्ञ तथा खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने आर्यभट्टीय पुस्तक लिखी थी ना, तो वो बताइए किस भाषा में लिखी थी, तो ये तीन का लैंग्वेज था संस्कृत, या देखिएगा लैंग्वेज संस्कृत लिखे थे, संस्कृत भाषा में लिखे थे। चंद्रगुप्त जो है, चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आपको देखने को मिले थे आपका आर्यभट्ट, ओके। और याद रखिएगा यहाँ से, और तो यहाँ से देखिएगा कि हिंदी और संस्कृत, हिंदी और संस्कृत दोनों का जो लिपि है ना देवनागरी है, क्या है, दोनों का लिपि देवनागरी है। उर्दू भाषा की लिपि बताया था ना, कौन सा, नास्तलिक, क्या था, नास्तलिक था उर्दू भाषा की लिपि। बाकी पाली भाषा में पता है गौतम बुद्ध जो है से अपना बहुत सारा प्रवचन पाली भाषा में दिए थे, तो आंसर आपका संस्कृत वगैरह हो जाता है। नेक्स्ट आता है रामपुरवा का मिला उत्कृष्ट पॉलिश वाला पत्थर पर बना सांड, पॉलिश पर बना हुआ सांड था, ठीक है। तो ये जो मिला है उसको राष्ट्रपति भवन में रखा गया है, किसके शासनकाल में बनाया गया था बताइए जरा। देखिए बेचारा कितना शांत बैठा है, इसको लग रहा है कि मतलब बहुत दिन से खाना पीना नहीं मिला है ना, जाओ भाई कोई खाना पीना इसको दे दो, <laughs> जस्ट फॉर जोकिंग, कितना मासूम लग रहा है ना। तो वो जो बनाया गया था पॉलिश पर बना हुआ सांड, थोड़ा सा एंजॉय करके पढ़ने के लिए, पढ़ाने के लिए कोशिश करता हूँ ना, तो मैं बहुत सीरियस ही पढ़ा सकता हूँ, कोई फायदा नहीं है, सब लोग यहाँ से भाग जाएंगे, ओके। थोड़ा सा इंटरेस्टिंग वे में पढ़ा पढ़िए, मजा आएगा। तो मौर्य काल में इसको बनाया गया था, याद रखिएगा सर, अब अभी राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। रामपुरवा एक विलेज जहाँ मैं देख रहा था बिहार में मिला था, ठीक है, मौर्य काल से बिहार में एक प्लेस है रामपुरवा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है विशिष्टाद्वैत, क्या है विशिष्टाद्वैत का सिद्धांत जो है से किसने दिया था बताइए जरा, या किसने विचारार्थ प्रस्तुत किया है, वही चीज है। तो एक ये थे रामानुज, क्या थे, रामानुज थे, याद रखिए रामानुज ये विशिष्टाद्वैत का जो है से आपका जो सिद्धांत दिए थे। ये कौन थे, रामानुज कौन थे, कबीर के गुरु थे ना, कबीर के गुरु रामानुज थे। चलिए तो यहाँ से आपने देख लिया, एक शंकराचार्य जो थे, एक जो है अद्वैतवाद, क्या है, अद्वैत, अद्वैतवाद का सिद्धांत दिए थे शंकराचार्य। तो दो चीज याद रखिएगा, विशिष्टाद्वैत और अद्वैतवाद का सिद्धांत दिए। विशिष्टाद्वैत कौन दिए, रामानुज, और शंकराचार्य क्या दिए, अद्वैतवाद का सिद्धांत दिए थे, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं।
इन नाविकों में से, नाविक मतलब होता है जो होता है ट्रेवलर वगैरह होता है, जो नाव से ट्रेवल करते हैं हम, किसने भारत का समुद्री रास्ता पाने के लिए पश्चिम की ओर प्रस्थान कर अटलांटिक महासागर को पार किया? तो अटलांटिक महासागर को पार करके आने वाले थे आपको देखिए क्रिस्टोफर कोलंबस। क्या थे? क्रिस्टोफर कोलंबस आपका आंसर था, ध्यान दीजिएगा, क्रिस्टोफर कोलंबस आपका आंसर था। लेकिन क्रिस्टोफर कोलंबस जो है से जो है से एशिया की खोज की, एशिया की खोज के लिए निकले थे, खोज कर दिए थे अमेरिका की। और बाकी आपको भारत में सबसे पहले पता है वास्को डी गामा आए थे कालीकट में, केरला में, चौदह सौ अंठानवे में, डेट याद रखिएगा। बाकी तो फाहियान एक चाइनीज ट्रेवलर थे और ये जो है चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आए थे ना, चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय, यहाँ पर गुप्त वंश की बात हो रही है ना, मौर्य वंश की नहीं। चलिए गुप्त काल में आए थे फाहियान। चलिए, और ह्वेनसांग जो था एक इंपॉर्टेंट है, वो भी चाइना से आए थे, तो वो हर्षवर्धन काल में आए थे ना। हर्षवर्धन किस, किस जो है वंश से थे आपको मालूम है, बताइए जरा। निम्नलिखित राजवंशों में से किसने अपने अभिलेखों में मलयालम भाषा का और लिपि का प्रयोग किया था? तो ये थे आपके चेर लोग। कौन थे? चेर लोग जो है से मलयालम, मलयालम भाषा का और लिपि का प्रयोग किए थे चेर लोग। तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? आपका आंसर होना चाहिए चेर। क्या होना चाहिए? चेर लोग और जैसे प्रयोग किए थे। ठीक है, तो समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मैत्री और दक्षिण गंगोत्री जो है से भारत का जो शोध संस्थान है कहाँ पे है? यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका या अंटार्कटिका? तो देखिए ये सारे कंटिनेंट पे हम लोग क्यों बनाना चाहेंगे, थोड़ा सा कॉमन सेंस बेसिस पे भी होगा। तो यहाँ पे अंटार्कटिका में बना चुके बना, बनाए हम लोग क्योंकि वहाँ बहुत शांत जगह है ना, तो शोध वगैरह वहाँ पे दो सं, आ, मतलब शोध संस्थान है, तो अंटार्कटिका में दो बना है, भारत का है मैत्री और दक्षिण गंगोत्री। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें चीनू का स्थानीय पवन चलती है? तो जहाँ पे चीनू का स्थानीय पवन चलती है उसको बोलते हैं प्रेयरी। क्या बोलते हैं? प्रेयरी। ग्रासलैंड वगैरह भी होगा, आप लोग नाम सुने होंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैं एक सोच रहा हूँ ना, ग्रासलैंड ऑफ द वर्ल्ड जो है से थोड़ा बहुत अब डिस्कस करूंगा ना आपकी बार, तो ठीक है, तो आपकी बार इन लोग सारा ग्रासलैंड को डिस्कस कर दूंगा। बाकी एक भारत में स्थानीय जो गर्मी के दिन में जो पवन चलता है उसको लू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लू बोलते हैं ना मम्मी कि बाहर मत जाओ बेटे, लू लग जाएगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। वायुमंडलीय परतों में से कौन सी परत रेडियो प्रसारण में सहायता करती है? तो देखिए कॉमन सेंस भी बेसिस पे है, रेडियो होगा तो उसको आयन चाहिए होगा, प्लस माइनस चार्ज होता है आयन, तो उसको प्रसारण होने के लिए क्या चाहिए? आयन चाहिए, तो आयन मंडल हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? आयन मंडल। बाकी इंटरेस्टिंग चीज वगैरह पूछते हैं यहाँ से, ठीक है, कि जो ऐसे वायुमंडलीय घटनाएं होती है तो कहाँ पे होती है? वर्षा वगैरह सारा क्षोभ मंडल वगैरह में होता है। बाकी एक साइंस में मैं बहुत डिटेल में भी डिस्कस कर चुका हूँ। ओके, इसको ऐसे तो साइंस वगैरह ये जनरल स्टडी में हर एक कुछ ही आ जाता है, तो इसको क्वेश्चन को साइंस में डालना चाहिए था। चलिए भरसक यहाँ से हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सुनहरी जरी क्या है? सुनहरी जरी बताइए किसका एक किस्म है? क्या है सुनहरी? जैसे कंचन है तो कंचन मक्का का किस्म है, कोई मालूम है ना, गांव वगैरह में सब कुछ जानते होंगे, कंचन मक्का का किस्म है। उसी तरह से सुनहरी जरी जो है किसका किस्म है? तो ये है सर रेशम का सिल्क है। क्या है? सॉरी, रेशम का जो है यानी कि सिल्क का जो है एक तरह से एक प्र, क्या है किस्म है, प्रजाति है। ओके, समझ गए।
बाकी जो एक रेयॉन होता है ना, rayon, R A Y O Y O N, rayon के याद रखिएगा हम लोग आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं रेयॉन को? आर्टिफिशियल सिल्क, क्योंकि देखिए सिल्क बना जब रेशम के कीड़ा से निकाला जाता है कोकून से तो बहुत ज़्यादा महंगा होता है, तो सब लोग खरीद नहीं सकते हैं, तो उसको हम लोग आर्टिफिशियली बनाते हैं। तो रेयॉन जो है सबके लिए एक्सेस पर है, सबको इसको खरीद सकता है, तो इसको आर्टिफिशियल सिल्क कहा जाता है। सिल्क जैसा ही फील देगा बस, लेकिन नेचुरल नहीं रहता, ओके, आर्टिफिशियल रहता है। तो याद रखिएगा ये होता है रेयॉन, ओके। बाकी नायलॉन के बारे में एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ। जो नायलॉन का डिस्कवरी हुआ था वह हुआ था न्यूयॉर्क के साइंटिस्ट, न्यूयॉर्क और प्लस लंदन के साइंटिस्ट। तो न्यूयॉर्क प्लस लंदन के साइंटिस्ट के द्वारा इसको मतलब बनाया गया था, इसलिए इसको नायलॉन बोलते हैं, समझ गए। चलिए आंसर आपका सिल्क हो गया, ओके। जनसंख्या घनत्व से क्या अभिप्राय है? तो मैं तो पहले ही बता चुका था ना जनसंख्या घनत्व के बारे में कि जनसंख्या घनत्व जो है आ, से क्या था, एक किलोमीटर बाई एक किलोमीटर एरिया, यानी कि एक किलोमीटर स्क्वायर एरिया में जितना लोग रहते हैं उसको बोलते हैं हम लोग जनसंख्या घनत्व, यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी। तो यानी कि पृथ्वी के पृष्ठ पर किस के इकाई क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या, इकाई क्षेत्र मतलब वन किलोमीटर स्क्वायर एरिया वाला है ना, उसका मीनिंग यही है। तो आपका आंसर नंबर बी चला जाएगा। बाकी jharkhand का पता है ना जनसंख्या घनत्व पॉपुलेशन डेंसिटी 414 है, और इंडिया का नेशनल एवरेज है तीन सौ बयासी। क्या है? तीन सौ बयासी। भारत में जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है वह है बिहार, और उसमें है से लगभग एक हज़ार से पार है आपका जनसंख्या घनत्व। लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना है, कौन बॉक्स में जरा सा बताइएगा, देखते हैं जरा कितना रिवीजन हो रहा है। रोज रोज ना नए लोग जुड़ रहे हैं, रोज रोज बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं वीडियो के लिए। मैं भी पढ़ा दूं क्या, मतलब सब कुछ कुछ मतलब सारा कुछ कर दूं मैं ही, और सारा यूट्यूबर नहीं है क्या? देखिए जरा सर्च कीजिए, सब मैं पढ़ाऊंगा तो मैं कैसे कन्वर्ट मतलब कवर कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा। एक चीज़ नहीं कवर कर सकता हूँ, बहुत चीज़ सर्च करना पड़ता है, ठीक है। आप लोग अब एक वीडियो बनाएंगे तब समझ में आएगा, जितना मैं कर रहा हूँ उतना करते हैं लोग, ओके, बट बहुत मुश्किल रहता है, ओके। पृथ्वी के सतह के निकट स्थित खनिजों को बाहर निकालने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा अंदर नहीं जा रहा है, बोल रहा है कि चट्टान वगैरह थोड़ा बहुत है, परत थोड़ा थोड़ा हटा हटा के थोड़ा खनिज निकाल रहे हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग विवृत खनन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विवृत खनन बोलते हैं। इंग्लिश जाके सर्च कर लीजिएगा, मैं इसको सर्च नहीं किया था इंग्लिश, ठीक है। तो विवृत खनन इसको बोला जाता है, ध्यान दीजिएगा। और ध्यान दीजिएगा, एक जो है यहाँ से एक कुआं जैसा होल बनाकर, बहुत लंबा कुआं जैसा होल बनाकर जब इसको खनन किया जाता है उसको हम लोग कुपकी खनन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कुपकी खनन। But for the timing your answer is विवृत खनन। खनन सिर्फ खनिजों को बाहर निकालने के लिए पृथ्वी के निकट से हम लोग खुदाई करते हैं तो उसको विवृत खनन बोलते हैं। बहुत लार्ज स्केल पर डीप माइन डीप माइनिंग कर दिया जाएगा तब जाकर उसको कुपकी खनन खनन बोलते हैं। बात समझ आ गया? माइनिंग, ओके। और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ माइन तो jharkhand में ही है ना आपका, धनबाद में, याद है ना? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ माइन यहाँ पे jharkhand में ही है, धनबाद में, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, सुल्ताना का स्वप्न नामक कहानी, इनमें से लेखिका कौन थी बताइए। तो इनका जो पंडित रमाबाई, रुकैया सखावत हुसैन या मुमताज अली या रामसुंदरी देवी। तो इसका करेक्ट आंसर आपका रुकैया सखावत हुसैन है, ठीक है। रुकैया सखावत हुसैन एक तरह से सोशल रिफॉर्मर राइटर थी। इनको पर्दा सिस्टम देखे थे, पहले के ज़माना में महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था, उन लोगों को पर्दा में रहने रह, रह, रखा जाता था, ठीक है, कि पर्दा में रहो तो लोग, महिला हो घर में रहो, ओके। तो ये सारा चीज़ था। तो रुकैया सखावत हुसैन का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा था इस सब आवाज़ उठाने में। और इनका एक बुक था सुल्ताना का स्वप्न, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट बुक है, रुकैया सखावत हुसैन के द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट बुक बुक है बुक एंड, पता है ना जनरल स्टडीज में बुक ऑन आथर भी मेंशन कर चुका है सिलेबस में। गुलामगिरी नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखे हैं ज्योतिबा राव फुले, सॉरी ज्योति राव फुले लिखे हैं। बाकी थोड़ा सा कुछ डिस्कस करता हूँ। श्री नारायण गुरु भी एक सोशल रिफॉर्मर ही थे। एक क्वेश्चन यहाँ से ऐसे बन के आता है कि पेरियार के नाम से कौन फेमस है? तो पेरियार के नाम से ईवी रामास्वामी फेमस है, याद रखिएगा इनको पेरियार के नाम से जाना जाता है। पेरियार का मतलब जाइएगा उधर ना तमिलनाडु वगैरह में, तो इसका मतलब होता है कि जो एक रेस्पेक्टेबल पर्सन है उसको बोलते हैं, या फिर बड़ा भाई वगैरह को भी हम लोग पेरियार बोलते हैं, ठीक है। बड़ा जो लोग बड़े होते हैं उनको पेरियार बोलते हैं, ओके। एक तरह से जैसे कि हम लोग दादा भाई नौरोजी को बोलते हैं ना grand old man of India, तो उस तरह से ग्रांड जो मैन होते हैं उधर उनको पेरियार बोला जाता है। तो ई वी रामास्वामी जैसे पेरियार का नाम से फेमस है। बाकी आपको B doctor B R Ambedkar के बारे में जानते होंगे, या आपका जो संविधान सभा के जो क्या थे परामर्शदात्री समिति थे, यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन रह चुके थे, याद है ना आपको। और संविधान मतलब बनाने में इनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा था। इनका एक बुक है द प्रॉब्लम ऑफ रूपी, याद रखिएगा द प्रॉब्लम ऑफ रूपी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है, द प्रॉब्लम ऑफ रूपी. और याद रखिएगा इनके बारे में। संविधान बनाने में कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन। गणितज्ञ और खगोल शास्त्री, पता है ना, मैथमेटिशियन थे और ये एस्ट्रोलॉजिस्ट भी थे। आर्यभट्ट के बारे में, जिन्होंने जीरो का आविष्कार किया था। आर्यभट्टियम पुस्तक पुस्तक है आर्यभट्टियम, किस भाषा में लिखा था उन्होंने? तो उन्होंने इस बुक को संस्कृत भाषा में लिखा था। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में लिखा था। याद रखिएगा हिंदी और संस्कृत दोनों का लिपि देवनागरी है। और बाकी जो उर्दू का लिपि में बता बताया था ना, नास्तालिक, क्या था, नास्ता अपना लिख लिख करवा दिया था, याद है ना, नास्तालिक। और बाकी पाली में आपको पता है कि जो गौतम बुद्ध अपना बहुत सारा प्रवचन दिए थे पाली लैंग्वेज में ही दिए थे। तो सारा कुछ कुछ चीज़ें हैं। आंसर आपका संस्कृत हो गया, संस्कृत भाषा में लिखे थे। जो आर्यभट्ट थे किसके शासनकाल में थे बताइए जरा, आर्यभट्ट जो थे किसके शासनकाल में थे? निम्नलिखित स्तूपों में से एक को उस स्थान के रूप में चिन्हित किया गया जहां बुद्ध ने पहली बार उपदेश दिया था, बताइए। तो यहाँ से जो स्तूप है तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बुद्ध ने पहली बार उपदेश कहाँ दिया था, ऐसे ही यही क्वेश्चन है, सिंप्लीफाई कीजिएगा तो। तो बुद्ध ने जो पहली बार जो अपना उपदेश दिया था वो दिए थे सारनाथ में। किसमें? सारनाथ में। और अपना जो धर्म वगैरह का प्रचार वगैरह कर रहे थे वो पाली भाषा में कर रहे थे। थोड़ा सा बुद्ध जी के बारे में अगर थोड़ा चर्चा कर दें, ओके, तो इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में, जो कि अभी कहाँ है, अभी नेपाल में है, ठीक है। और आपको पता है ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुआ था, यहाँ पे आपको नॉलेज इनको प्राप्त हुआ था जिसको इनलाइटमेंट बोलते हैं हम लोग। उसके बाद देखिएगा तो प्रथम प्रथम जो है धर्म क्या दिए थे, आपको दिए थे आपका प्रवचन आपको सारनाथ में, जो कि धर्मचक्र परिवर्तन के नाम से है। और उसके बाद इनका जो महापरिनिर्वाण निर्वाण हुआ था, यानी कि मृत्यु हुआ था, वो हुआ था कहाँ पे? ये हुआ था कुशीनगर में। कहाँ हुआ था? कुशीनगर में, याद रखिएगा, ठीक है। कुशीनगर अभी कहाँ पे है बताइए जरा, कुशीनगर कहाँ पे है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ गए। तो आंसर आपका सारनाथ, सारनाथ हो गया, पहली बार वहीं पर दिए थे अपना प्रवचन, ठीक है, बुद्ध। नेक्स्ट है, संगम कविताओं में किन किन राजवंशों को मुवेंदार कहा गया है? अब देखिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आज ब्लंडर होने वाला था, क्योंकि पता है इस क्वेश्चन को मैं जहाँ से लिया था बुक में क्वेश्चन गलत दिया था, मतलब आंसर गलत दिया था। इसका आंसर था, मतलब बताता हूँ, देखिए मुवेंदार का मतलब होता है ना, मुवेंदार का मतलब होता है हेड, हेड होता है, क्या होता है? हेड। तो तीन जो यहाँ पे राजवंश था उसको हेड कहा गया है संगम कविताओं में, क्योंकि इनका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहता था, तो इसको हेड कहा गया है। और ये थे आपका चोल, चेर और पांड्य, जबकि बुक में आंसर था यहाँ पे चेर, पाल और राष्ट्रकूट दिया था। पता नहीं गड़बड़ था, मैं तो गूगल पे सर्च किया तो हमको आंसर डी मिला, बाकी थोड़ा बहुत अभी सर्च करके बताइएगा। बुक में इसका आंसर जो है ना से ए दिया हुआ था, बट मैं सर्च किया तो इसका आंसर डी मिला। ओके, देखिए तो कभी कभी ऐसे भी गड़बड़ हो जाता है। ओके, तो कभी कभी देखिए डेटा वगैरह कोई भी महान नहीं होता है, बुक हो चाहे द हिंदू पे न्यूज़पेपर हो, हर एक कोई गलती कर करके सीखा है। जो आप बल्ब देख रहे हैं वो बहुत बार हज़ार से ज़्यादा पार बार उसका एक्सपेरिमेंट फेल हुआ था, उसके बाद जाकर बना है। तो कोई या थोड़ा बहुत गलती करता है तो थोड़ा सा उसको सुधार दीजिए, बोलिए कि चलिए ठीक है यार, उससे मोटिवेशन लेके जो है आगे बढ़ जाएगा वो और कुछ सीखेगा। डिमोरलाइज मत कीजिए किसी को, ठीक है, ये ठीक चीज़ नहीं है। ओके, तो समझ लीजिए। तो मुवेंदार किसको कहा गया था? चोल, चेर और पांड्य। बाकी यहाँ से ध्यान दीजिएगा, अगर संगम के बारे में बात करें तो संगम का मतलब क्या होता है? संगम दो चीज़ जहाँ मिलता है उसको हम लोग संगम बोलते हैं। तो संगम में देखिए बहुत सारा लोग जो है ना, सम्मेलन वगैरह होता था कवि वगैरह का, तो वहाँ पे लोग मिलते थे, इसके लिए उसको संगम कहते थे। और संगम साहित्य में एक तोलकापियम, ध्यान दीजिएगा, तोलकापियम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है से, जो है से क्या है, तमिल का ग्रामर है, याद रखिएगा तमिल का ग्रामर है तोलकापियम, तोलकापियम, और इसको तोलकापियर के द्वारा ही लिखा गया है, याद रखिएगा। अभी तमिल का ग्रामर है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से इसको बनता है। बाकी चोल, चेर और पांड्य, यहाँ से एक साउथ इंडिया के मैटर आया है, तो एक चीज़ बता देता हूँ कि जो साउथ इंडिया था वहाँ पे पूछा जाता है ना कि जो ट्राई पैट्रियट जो एक संघर्ष होते रहता था, यानी तीनों के बीच में लड़ाई होते रहता था, तो वह तीन राजवंश कौन थे? तो एक तरह से इसका ट्रिक है पराग, ठीक है, पराग। देखिए ऐसे तो खाना नहीं चाहिए सब, ठीक है, फालतू की चीज़ें हैं। मुझको ना एक इंटरेस्टिंग यहाँ से आता है, गवर्नमेंट बोलता है ना कि शराब मत पियो, और गवर्नमेंट शराब बंद भी नहीं करता है, क्या मजा आ रहा है ना, बोलेगा कि शराब मत पियो, लेकिन फैक्ट्री में शराब तो बन रहा है ना, तो उसको बंद क्यों नहीं किया जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टैक्स आता है। तो एक तरह से सारा चीज़ जो है सब मतलब क्या बोले, अजीब हाल है, छोड़िए। पराग है, क्या है पराग, इसका ट्रिक पराग याद रखिएगा, प से होता है पाल, र से होता है राष्ट्रकूट और ग से होता है गुर्जर प्रतिहार। तो तीनों के बीच ना हमेशा लड़ाई चलते रहता था, जैसे तीन में भाई बहन है ना तो लोग तीनों आपस में लड़ते रहते थे, उसी तरह से साउथ इंडिया में जो है सब फेमस था पराग, पाल, राष्ट्रकूट और गुर्जर प्रतिहार, तीनों आपस में लड़ाई करते रहते थे। ओके, तो यही तरह हो गया, देख लीजिएगा यहाँ से बहुत आई थिंक इंपॉर्टेंट चीज़ होगा। और भूमिंदार चोल, चेर और पांड्या को कहा जाता था। भारतीय राष्ट्र राज्य का वर्णन करते हुए विविधता में एकता मुहावरा जो है से इन राष्ट्रीय नेताओं में से किसने दिया था? यानी बताइए कि किस लीडर ने मुहावरा दिया था। मैं बोला था ना, कोस कोस पर पानी बदले सवा कोस पे पानी, वही था। तो जो इस बताता है कि भारत में कितनी सारी विविधताएं हैं। देखिएगा तो भारत में कितना सारा कास्ट है, कितना सारा लैंग्वेज है, लगभग 2000 के आसपास लैंग्वेज है। इतना सारा कास्ट आप लोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। झारखंडी में देख लीजिए कितना सारा कास्ट वगैरह है। तो जब भारत आज़ाद हुआ था तो सब बहुत सारा जो वेस्टर्न थिंकर थे, फिलोसफर थे, वो बोलते थे कि भारत के इतने सारे टुकड़े हो जाएंगे ना कि इसको आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो जाएगा। नहीं बोलते हैं कि तुम्हारा शरीर के इतने टुकड़े करूंगा कि तुमको पता नहीं चला, चल, चलेगा कौन सा अंग कहाँ पे है। तो उस तरह से बात था कि बोला गया था कि भारत के इतने टुकड़े होंगे कि कोई इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा कौन सा हिस्सा कहाँ गया। ओके, बट देखिए यहाँ से हमारे जो नेशनल लीडर थे भारत को जब आज़ाद होने के बाद इतना अच्छे से लेकर चले कि अभी तो देखिए हम लोग यूनाइट है, इतना धर्म और इतना लैंग्वेज होने के बावजूद भी। ओके, तो ये जो नारा दिया गया था विविधता में एकता का, वो दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था, first prime minister of India थे, ठीक है। अब इनका जन्मदिन तो हम लोग क्या मनाते हैं, इनका जन्मदिन हम लोग नेशनल मतलब हाँ चिल्ड्रंस डे मनाते हैं फिफ्टीन फोर्टीन ऑफ नवंबर को, याद है ना। फोर्टीन ऑफ नवंबर को हम लोग नेशनल चिल्ड्रंस डे मनाते हैं, जबकि ट्वेंटी ऑफ नवंबर को हम लोग जो है वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे मनाते हैं। आपको मालूम है थोड़ा सा, इनका बर्थडे है ना पंडित जवाहरलाल नेहरू का। बाकी सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में जानते हो कि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री बने थे, याद है आपको, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और फर्स्ट गृह मंत्री यानी कि होम मिनिस्टर ही बने थे। महात्मा गांधी पता है आपका नेशनल लीडर है। बाल गंगाधर तिलक जो है जो एक लीडर है ना लाल बाल पाल, याद है, तो लाल बाल में जो होता है लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और पाल थे आपके बिपिन चंद्र पाल, तो उनके लिए यूज होता है, तो बाल गंगाधर तिलक वही थे। चलिए बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। यह नारा कौन सा दिए थे, स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, तो भूलिएगा मैं नहीं। और एक पंडित जवाहरलाल नेहरू भी एक इंपॉर्टेंट चीज बोले थे, जो है ना से जो हमारा जो बांध वगैरह होता है, ठीक है, बांध, उसको आधुनिक भारत का मंदिर बोले थे। क्या बोले थे, आधुनिक भारत का मंदिर बोले थे बांधों को पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संविधान का अनुच्छेद 22 जो है से क्या कहता है, गिरफ्तारी के दौरान हिरासत में, गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में दुर्व्यवहार से बचने का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार या शिक्षा का अधिकार, किसके बारे में बात करता है? तो देखिएगा थोड़ा सा अगर यहाँ से बात करेंगे तो आर्टिकल 22 कहता है, ठीक है, आर्टिकल 22 जो है से आपको देखिएगा संविधान में जाइएगा ना तो पार्ट थ्री है, तो उसमें आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक आपका फंडामेंटल राइट यानी कि आपको देखने को मिलेगा, मूल अधिकार देखने को मिलता है ना, समय मूल अधिकार अपने को देखने को मिलता है, फंडामेंटल राइट देखने को मिलता है, मौलिक अधिकार जिसको बोलते हैं आप लोग। तो वहाँ से आप लोग अनुच्छेद 22 बोलता है ना कि अगर आपको गिरफ्तार कर लिया गया है या हिरासत में लिया गया है तो उसमें आपके साथ दुर्व्यवहार नहीं किया जाएगा। और आपको एक चीज़ पता होगा कि 24 घंटा के अंदर अंदर नियरेस्ट कोर्ट में उसको पेश करना होता है, नहीं तो आपका अधिकार का हनन हो जाएगा।
बाकी ये संवैधानिक उपचार के अधिकार की बात कीजिएगा तो देखिएगा थोड़ा सा आर्टिकल बत्तीस है ना, इसका बोलता है ना कि अगर कोई भी आर्टिकल जितना बारह से लेकर पैंतीस तक अधिकार है, इसमें कोई भी आर्टिकल अगर हनन होता है तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। क्या होता है, सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। और इसको जो है संवैधानिक उपचार जो अधिकार है आर्टिकल बत्तीस को, वो भीमराव अंबेडकर हृदय और आत्मा ही बोले हैं। शोषण के विरुद्ध अधिकार आपको आर्टिकल तेईस और चौबीस में देखने को मिल जाएगा। और शिक्षा का अधिकार देखिएगा तो आ, थोड़ा सा बात करते हैं। शिक्षा का अधिकार जो है ना आर्टिकल इक्कीस ए के तहत, आर्टिकल इक्कीस ए के तहत चौदह छः से लेकर चौदह साल के बच्चों को, छः से लेकर चौदह साल के बच्चों तक आप लोग फैक्ट्री वगैरह में काम नहीं करा सकते हैं। उन लोगों का फंडामेंटल राइट बना दिया गया है, पता है ना आर्टिकल इक्कीस के तहत। ओके, यही है। दो हज़ार दो में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया था, छियासीवां संविधान किया गया, छियासीवां संविधान संशोधन किया गया था, ठीक है। तो यही से आया था, तो सब चीज़ समझ चुके होंगे। शिक्षा का अधिकार यही से उन लोग को दे, दे दिया गया था। चलिए आर्टिकल चौदह से लेकर अठारह तक इक्वलिटी लॉ है ना, मतलब हम लोग क्या बात करते हैं, लॉ मतलब इक्वलिटी की बात करते हैं, मतलब अधिकार की बात करते हैं, समानता का अधिकार है चौदह से अठारह तक, ठीक है। तो अनुच्छेद बाईस आपका मिल गया, बाकी सारी चीज बता दिया। अभी आर्टिकल जो राइट ऑफ प्राइवेसी है, जो जो केम पुट्टास्वामी का जो केस था, ठीक है, केस पुट्टास्वामी का केस, तो उसमें जो है फंडामेंटल राइट वो भी बन चुका है, आर्टिकल इक्कीस के तहत भी है वही। ओके, कौन सा जो है right of privacy, right to privacy होगा। लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया इनमें से कौन होता है? उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, अध्यक्ष। देखिए जो लोकसभा में होता है, लोकसभा की बात हो रहा है, ठीक है, तो लोकसभा का तो जैसे मेंबर वगैरह देखिएगा तो राष्ट्रपति वगैरह ये सब क्या होते हैं, ये सब तो होते ही नहीं हैं। तो क्या होता है, राष्ट्रपति जो होते हैं, ठीक है, वो क्या होता है कि जो इन लोगों का चुनाव अलग से होता है। लोकसभा जो होता है से उसमें कौन होता है, तो उसमें प्रधानमंत्री होता है, होता है लोकसभा का मेंबर है प्रधानमंत्री। पता है कि पूछा जाता है कि लोकसभा में लोग ऐसे कब तक रह सकते हैं, जब तक बहुमत मिलेगा तब तक प्रधानमंत्री बन सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है, टाइम नहीं फिक्स है। अध्यक्ष मतलब वही लोकसभा के स्पीकर की बात कर किया जा रहा है, वहाँ पे अध्यक्ष बोला जाता है उनको। तो लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया जो होता है उसको उनको प्रधानमंत्री बोलते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को क्या किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है, सेलेक्टेड किया जाता है, इलेक्टेड किया जाता है, क्या किया जाता है, ऐसे भी क्वेश्चन करके पूछा जाता है। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाता है। बाकी अगला स्लाइड आपको जो है इंपॉर्टेंट रहेगा, देख लीजिएगा, यहाँ से देख लीजिएगा। प्रेसिडेंट जो है से आर्टिकल अंठावन के तहत है कि जो कि बताता है कि जो है से क्या होता है, आर्टिकल अट्ठावन से एक प्रेसिडेंट होना चाहिए, प्रेसिडेंट का चुनाव होता है। और वाइस प्रेसिडेंट का आर्टिकल तिरसठ के तहत है, आर्टिकल तिरसठ बताता है कि वाइस प्रेसिडेंट एक होना चाहिए। और आर्टिकल चौंसठ बताता है कि आर्टिकल चौंसठ बताता है कि Rajya Sabha is to be the ex officio chairman of, sorry, vice president should be the ex officio chairman of Rajya Sabha, यानी कि जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं। जैसे ही कोई वाइस प्रेसिडेंट बनता है राज्यसभा का चेयरमैन बन जाते हैं। वाइस प्रेसिडेंट को वेतन एक रुपया भी नहीं मिलता है, तो कैसे चलता है, तो इनको मिलता है वेतन राज्यसभा के चेयरमैन होने के चलते। तो याद रखिएगा इसको, क्योंकि वहां से ऑफिस ऑफ प्रॉफिट चला जाता है, ठीक है, दो जगह से आप लोग सरकारी वेतन नहीं ले सकते हैं, पता है ना आपको।
नेक्स्ट क्वेश्चन प्राइम मिनिस्टर आता है, देखिएगा आर्टिकल अठहत्तर के तहत आते हैं, ये लोग अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। कैग के बारे में आता है कुछ कुछ, जिसको हम लोग the guardian of public purse बोलते हैं, controller and auditor general of India, याद है ना, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। आर्टिकल 148 से एक सौ इक्यावन के अंतर्गत आता है। जितना सारा लेखा जोखा होता है सब यही रखता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में याद रखिएगा, आर्टिकल 324 से लेकर तीन सौ उनतीस तक है, याद है ना। Election commission of India article 324 से आर्टिकल तीन सौ उनतीस के तहत है, याद रखिएगा। पार्ट 15 है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पार्ट 20 से कंफ्यूज मत कीजिएगा, उसमें संविधान संशोधन का वर्णन है। Chief justice of India article 124 के तहत आते हैं और ये भी जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। इनके लिए प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट दोनों के लिए जो है पैंतीस पैंतीस साल आपको चाहिए होता है, ओके। और पैंसठ साल उम्र होता है ना, पैंसठ साल या पाँच वर्ष जिस जो भी पहले हो जाए रिटायर कर जाएंगे। गवर्नर होता है, देख लीजिएगा 155 के तहत, जो आर्टिकल 155 के तहत गवर्नर का बनाया जाता है, ये भी है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किया जाता है। समझ चुके हैं। तो ये सारा चीज़ यहाँ पे आपको I think कि बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड लगा होगा ये चीज़, तो सब चीज़ देख लीजिएगा ध्यान से, ओके। चलिए और देख लीजिएगा प्राइम मिनिस्टर के लिए आयु जो है आपका 25 वर्ष चाहिए, ठीक है। तो ये सारा कुछ कुछ क्वेश्चन था, कैसा लगा वीडियो बहुत बताइएगा, ओके। बाकी Learners Garage Education से जुड़कर अपना प्रिपरेशन को बूस्ट कीजिए। बाकी चैनल का पर्पस थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सपोर्ट कीजिए, ओके। थोड़ा सा एजुकेशन सिस्टम को मैं सोच रहा हूँ सोसाइटी में आगे निकल के आऊँ, प्लान बहुत सारा है, आप लोग का भी हेल्प जरूरी पड़ेगा मुझे, ओके। तो आप लोग भी तैयार रहे उसके लिए, ओके। तो सब निकल के आएंगे, आगे नहीं चलूँगा यार, साथ चलूँगा, टेंशन मत लीजिए, ओके। तो बाकी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ाई में व्यस्त रहें, तैयारी करें मस्त से। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे भारतम।